मस्कार किसान वाईयो अलोर मंडी भाव चैनल पर हम सभी लोगों का स्वागत है आज होगे 30 दिसमबर 2021 और देजबर की विबिन प्याज मंडीयों के भाव कल स्याम तक को क्या देखने को मिले थे वह सभी जनकारी होने वाली थे वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा तो बा वहीं अगर पूने की बात करें तो पूने में जो लोकल प्याज भी का है 500 से 3500 रुपे और राता में 59 प्याज भी का है 600 रुपे से लेकर 3300 रुपे प्रतिकुंटल पीपल गावं वस्मंत में 59 प्याज भी का है 1790 से 3140 रुपे और कोपर गावं में 59 प्याज भी का है 700 सटाइस सो नबारुद कोई थेए हुइन सट रूबड और अगर बात करें उसमें लाल बास याज तो पांसो मों प्याज रूबड और नासिप में उनाली प्याज भी का है साथ रूप़धुपakingटल और शांकरी में 59 प्याज भी का है 250 रुपे से लेकर 265 रुपे और आपका उम्राने में लाल प्याज भी का है 900 रुपे से लेकर 251 रुपे नागपुर में लाल प्याज भी का है 1800 रुपे से लेकर 25 रुपे लासल गाउं विंचूर में लाल प्याज भी का है 900 रुपे से 2400 रुपे और कॉपर गाउं में लाल प्याज भी का है 700 रुपे से लेकर 261 रुपे अगर नासिक में पॉल प्याज की बात करें तो 500 रुपे से लेकर 2200 रुपे नाद गाउं में लाल प्याज भी का है 200 रुपे से लेकर 213 रुपे चांदवाड में पॉल प्याज भी का है एक जार से 2154 रूपे और चांदवाड में 59 प्याज की बात करें तो 1901 रूपे से लेकर 2135 रूपे माले गाउं मूंग से में लाल प्याज भी का है 450 से 2125 रूपे मनमाड में लाल प्याज भी का है 400 रुपए से लेकर 217 रुपए परती कुंटल पिपल गाउं साइखेडा में अगर लाल प्याज की बात करें तो 600 रुपए से लेकर 2021 और लासल गाउं में लाल प्याज की बात करें तो 800 से 220 रुपए पूने पिम्परी में लोकल जो प्याज भी का है 1000 से 2000 रुपे के बीच में और माले गाउं मुंग से में 49 प्याज भी का है 500 रुपे से लेकर 1400 रुपे प्रतीक क्यूंटल तो ये था महाराष्ट की सभी मंडियों का बड़ा अपडेट ये जो भाव हुए कल सेम तक के फाइनल भाव थे आज क्या भाव खुलते हैं वीडियो के मादम से अपडेट आपको दे दिया जाएगा नमस्कार